और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना है व्रत स्पेशल सिंघाड़े के द्वारा तैयार नाश्ता, जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होने वाला है। सीजन में सिंघाड़ा ताज़ा ताज़ा आपको मार्केट में मिल जाएगा। इसके द्वारा आप इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हैं। अगर आप व्रत रहते हैं तो व्रत में इसको बना के अपने खाने में शामिल कर सकते हैं। सिंघाड़ा बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, कैल्शियम, आयरन, विटामिन, मिनरल से भरपूर होता है और इसके अंदर प्रोटीन की मात्रा बहुत अधिक होती है, फाइबर बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं सिंघाड़े के द्वारा तैयार नाश्ता। आज का नाश्ता बनाने के लिए एक के जी हमने सिंघाड़ा लिया था। मार्केट से लाने के बाद सिंघाड़े को पहले छिकले के साथ ही धुल के साफ़ कर लिया। साफ़ करने के बाद इसके बारीक छिकले को निकाल के और इस तरह से पूरे पीस सिंघाड़े को हमने अलग कर लिया। इसकी बहुत सारी रेसिपी हमने आपके साथ शेयर की, आप हमारे चैनल पर उनको देख सकते हैं। सबसे पहले सिंघाड़े को छील लिया और छीलने के बाद इसको धुल के साफ़ कर लेते हैं। सिंघाड़ा पानी वाला फल होता है, पोषक तत्वों से भरपूर होता है, इसलिए इसे पोषक तत्वों का खजाना बोला जाता है। अगर ये छोटे पीस का है तो आप इसको साबुत रखिए, अगर ज़्यादा बड़े पीस के हो तो आप इसके दो हिस्से करके तैयार कर सकते हैं। एक एक पीस ऐसे ही सिंघाड़ा हमने पहले ही छील के तैयार कर लिया है। सिंघाड़े को आप उसी समय छील के तैयार करिए जब आपको रेसिपी बना के तैयार करना है। बहुत देर पहले सिंघाड़े को छील के मत रखिए, इसकी पौष्टिकता कम हो जाती है। छीलने के बाद सिंघाड़े को अच्छी तरह से धुल के साफ करके पूरे पानी को निकाल दिया। गैस पे हमने एक पैन रख दिया। पैन के अंदर सिर्फ हमें आधा टेबलस्पून DESI GHEE डालना है। अगर आप इसको व्रत में बना रहे हैं तो घी का उपयोग कर लीजिए, बिना व्रत के बना रहे हैं तो आप इसमें तेल भी डाल सकते हैं। आधा टेबलस्पून जीरा डाल दिया, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दिया। तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हमने पूरे सिंघाड़े को इसके अंदर डाल देना। डालने के बाद तड़के के साथ अच्छी तरह से मिला देते हैं। सिंघाड़े के अंदर बहुत अधिक मात्रा में पानी होता है, इसलिए इसको पकाते समय हमने अलग से किसी पानी का उपयोग नहीं करना है। और इस तरह देखिए इसको मिला दिया। स्वाद के अनुसार आधा टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा नमक डाल दिया। नमक डाल के भी इसको अच्छी तरह से मिला देते हैं और मिलाने के बाद गैस की फ्लेम लो कर देते हैं और ढक के इसको करीब चार से पाँच मिनट तक पका लेते हैं। बीच में सिंघाड़े को एक बार ज़रूर चला लीजिएगा कि सिंघाड़ा नीचे से जले नहीं। इस प्रोसेस में गैस की फ्लेम को हमने लो रखना है। लो फ्लेम पे ही सिंघाड़े को पका के तैयार करेंगे। और देखिए इसने पानी को छोड़ दिया है, इसको हमने मिला दिया। मिलाने के बाद गैस की लो फ्लेम पे फिर चार से पाँच मिनट तक इसको पका के तैयार कर लेते हैं। बीच में इसको एक से दो बार ज़रूर चला लीजिएगा। और इस तरह देखिए सिंघाड़े को पकते हुए लगभग आठ मिनट हो गया। सिंघाड़ा अच्छी तरह से पक के तैयार हो गया। सिंघाड़े के अंदर थोड़ा सा क्रंच रहे, इतना ही इसको हमने पका के तैयार करना है। आठ से दस हमने काली मिर्च ली जिसको दरदरा कूट के तैयार कर लिया। इसको इसके अंदर डाल देते हैं और डालने के बाद इसके अंदर आधा टेबलस्पून भुनी हुई जीरे का पाउडर डाल दिया। अगर आप खाते हो काली मिर्च और जीरे का पाउडर तो ज़रूर डालिएगा, इससे इसका स्वाद बढ़ जाता है। अच्छी तरह से इसको हमने मिला दिया और दोबारा से गैस के लो फ्लेम पे ढक के लगभग दो मिनट तक इसको हमने और पका के तैयार कर लेना है, जिससे काली मिर्च और जीरे का स्वाद इसके अंदर अच्छी तरह से आ जाए। और इस तरह देखिए पक के तैयार हो गया। अब हमने थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दिया, अच्छी तरह से मिला दिया और मिलाने के बाद इसको प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं।
गर्मा गर्म रेसिपी को आप चाय के साथ एंजॉय करिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। इस रेसिपी की खास बात यह है कि आप इसको व्रत में बना के तैयार कर सकते हो, बिना व्रत के भी इसको बना के तैयार करिए। हेल्दी के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इस नाश्ते को बनाने में लगभग 10 से 12 मिनट का समय लगा। बहुत ही जल्दी नाश्ता बन के तैयार होता है। अपने परिवार के साथ इस रेसिपी को ज़रूर एंजॉय करिए। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए। हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती, वीडियो पसंद आती तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए। मुझे कमेंट करके बताइए ये रेसिपी आपको कैसी लगी। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ही वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।